हाय फ्रेंड्स, मैं KUMAR DHANJIT SINGH। मैं आप सभी को इस वीडियो में SSC GD PREVIOUS YEAR जो 2019 में एग्जाम हुआ था उसमें से MATH का ये पार्ट 21 वीडियो आप लोगों के सामने एक प्रैक्टिस सेट के रूप में प्रस्तुत कर रहा हूँ। इस पार्ट में मैं 19 फरवरी 2019 को shift -3 में यानी लास्ट शिफ्ट में MATH के जो भी 25 प्रश्न पूछे गए थे उन सभी प्रश्नों को हल करने की कोशिश करूँगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न, ये जो है चार्ट दिया गया है, इस चार्ट के मतलब इसमें दिया है कंपनी का नाम दिया है ए बी सी डी ई, और इसमें दिया गया है इकाइयों की संख्या, मतलब कितने संख्या में, मतलब हज़ार में संख्या दिया गया है, जैसे कि इसमें बयालीस हज़ार निर्मित इकाई संख्या हो रहा है और बेचा गया संख्या यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। अब आगे देखिए प्रश्न क्या बोल रहा है, बोला है कि कंपनी ए बी डी द्वारा, ए हो गया ये, बी और डी द्वारा बेची गई इकाइयों की कुल संख्या का कितना प्रतिशत कंपनी सी द्वारा निर्मित इकाइयों की संख्या के बराबर है। एक दशमलव के एक स्थान तक गणना कीजिए। चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। अब देखिए जैसा बोला कि ए बी डी, तो A plus B plus D मैंने लिख लिया, इसके द्वारा बेची गई इकाइयों की कुल संख्या तो कितनी बेची गई है, ए के द्वारा 30, बी के द्वारा 32 और सी के द्वारा यहाँ पे देख सकते हैं आप 36, ठीक है। अरे सॉरी, डी के द्वारा कितना है 36, तीनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा अंठानवे, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, सी द्वारा निर्मित, तो सी द्वारा निर्मित मतलब इसमें आ जाएगा, तो कितना है छत्तीस हज़ार, ठीक है। हज़ारों में संख्या दिया गया है, यहाँ छत्तीस लिख देते हैं, ठीक है। तो कितना है छत्तीस, तो यहाँ पर छत्तीस लिख लिया मैंने। अब बोल रहा है कि जो इन तो इन तीनों द्वारा बेचा गया है उसका कितना प्रतिशत जो है सी है, तो निकाल लेंगे हम अंठानवे का एक्स परसेंट, एक्स परसेंट माने माने एक्स बटा में सौ बराबर छत्तीस। यहाँ पर जब निकालेंगे तो अठारह दूना के छत्तीस कट जाएगा, उनचास दूना के कट जाएगा आपको अंठानवे, ठीक है। तब यहाँ क्या बचेगा एक्स बराबर उनचास सौ बाई अठारह, सॉरी अठारह उधर जाएगा, मतलब अठारह सौ बटा में उनचास बचेगा, ठीक है, अठारह सौ बाई उनचास। जब इसको डिवाइड करेंगे आप तो आएगा छत्तीस दशमलव सात तीन चार। यहाँ बोल रहा है एक स्थान तक सीमित करना है, यानी छत्तीस दशमलव सात, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ये अगला प्रश्न आप लोगों के लिए, इसमें प्रश्न मैं पढ़ दे रहा हूँ। दो ट्रेनें एक ही समय पर चलना शुरू करती है। ट्रेनें पी जो है, एक ट्रेन जो पी है, दो ट्रेन मतलब पी और क्यू है। पी ट्रेन जो है ए से बी की ओर और ट्रेन क्यू बी से ए की ओर चलती है, मतलब दोनों एक दूसरे के विपरीत चलते हैं। यदि वे एक दूसरे को पार करने के क्रमशः, जो पार करने के बाद मतलब क्रमशः ढाई घंटा और दस घंटे बाद बी और ए पर पहुंचते हैं, यानी दोनों अपने अपोजिट ठीक पहुंच जाते हैं, ठीक है। पी जो है चल जाएगा आपको, पी चला जाएगा बी, बी की ओर, और ये जो है क्या है क्यू जो है आ जाएगा ए की ओर, मतलब अपने स्थान पे पहुंच जाते हैं, ठीक है। अब बोल रहा है कि पी की चाल नब्बे किलोमीटर पर आवर है, इसकी जो चाल है नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा इसका चाल है, तो क्यू का चाल ज्ञात करना है। तो इसका आप लोगों को बनाना है, इसका जवाब राइट आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। तो चलिए आप लोग बताइएगा। अगला प्रश्न, एक आयताकार खेत का विकर्ण पंद्रह मीटर है, ठीक है, आयताकार खेत है आपको, तो इसका जो विकर्ण दिया है पंद्रह सेंटीमीटर, सॉरी पंद्रह मीटर दिया है, ठीक है, पंद्रह मीटर। अब क्या बोला, इसका क्षेत्रफल एक सौ आठ मीटर स्क्वायर है, तो पचास रुपया पचास पैसा प्रति मीटर की दर से इस खेत में बाड़ लगाने की लागत क्या होगी? तो चलिए हम इसका पहले बनाते हैं। तो सबसे पहले हमको यहाँ पे लंबाई चौड़ाई पता करना होगा, ठीक है। तब इसका आयतन निकलेगा, आयतन जो निकल जाएगा तो उसके उसमें क्या कर देना है, पचास पॉइंट पचास से गुणा कर देना है। तो चलिए हम इसको बनाते हैं। यहाँ पे क्या दिया है आप लोग अगर देखेंगे यहाँ पे तो एक निकल जाएगा आपको समकोण त्रिभुज, ठीक है। आयत होता है, आयत में कितने होते हैं, तो दो समकोण त्रिभुज होते हैं। सॉरी, अगर यहाँ से देखेंगे तो कितना आएगा, ये हो जाएगा आपको क्या निकल जाएगा, एक समकोण त्रिभुज निकल जाएगा। तो इसमें क्या होता है, कर्ण बराबर मान लीजिए बड़ा भुजा जो होता है कर्ण होता है, तो पंद्रह दिया है तो किसका स्क्वायर होता है, तो लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर का होता है, ठीक है। तो कितना हो जाता है, L square plus B square का बराबर कितना दिया है, पंद्रह दिया है। अगर ये रूट हटाएंगे इधर तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा, L square plus B square बराबर कितना हो जाएगा, पंद्रह का स्क्वायर, मतलब रूट हटेगा उधर तो स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब देखिए यहाँ पे तो क्या आ जाएगा, L square plus B square बराबर हो जाएगा दो सौ पच्चीस, ठीक है। L square plus B square का लिख सकते हैं, तो एल प्लस बी के होल स्क्वायर, ठीक है, यहाँ गलती हो गया, एल प्लस बी के होल स्क्वायर ये नहीं होगा, एल प्लस बी के whole square minus two into L into B लिख सकते हैं, बराबर दो सौ पच्चीस। और एल और एल इंटू बी का मान कितना दिया है यहाँ पे देखेंगे, इसका क्षेत्रफल यानी लंबाई गुणे चौड़ाई, एल इंटू बी बराबर कितना दिया है, एक सौ आठ मीटर प्रति, मतलब आठ मीटर स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक है। तो एल इंटू बी बराबर कितना दिया है, एक सौ आठ, एक सौ आठ से दो में गुणा करेंगे दो सौ सोलह, इधर से उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, तो दो सौ सोलह उधर जाएगा, मतलब यहाँ पे एक सौ आठ हम लिख लेंगे, एक सौ आठ, ठीक है, एक सौ आठ लिख लेंगे, तो दो इंटू एक सौ आठ तो कितना हो जाएगा दो सौ सोलह, इधर माइनस में तो इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस में, ठीक है। तो अब क्या होगा, एल प्लस बी का स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा, जब जोड़ देंगे तो आपको आ जाएगा कितना चार सौ इकतालीस, ठीक है। स्क्वायर का हटाएंगे अगर इधर रूट चढ़ाएंगे तो कितना हो जाएगा, ये इक्कीस हो जाएगा। अब देखिए तो हमको क्या निकालना था, एल इसका आयतन बराबर क्या होता है, two into L plus B, तो two into L plus B बराबर कितना है, इक्कीस है, ठीक है। एल प्लस बी बराबर आ गया है इक्कीस, तो इक्कीस रख देंगे। अब देखिए तो इक्कीस से जब दो में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा बयालीस, तो ये क्या आ जाएगा, इसका परिमाप आ जाएगा, मतलब बयालीस मीटर स्क्वायर आ जाएगा, सॉरी बयालीस मीटर हो जाएगा, ठीक है। अब क्या है, बोल रहा है कि एक मीटर का जो चार्ज लग रहा है पचास दशमलव पचास पैसा लग रहा है, तो बयालीस मीटर कितना लगेगा, तो पचास दशमलव पचास से गुणा कर देंगे। तो यहाँ पर जब आप गुणा करेंगे तो आएगा आपको बयालीस इक्कीस सौ इक्कीस आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, आप लोग गुणा करके मिला सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न, ये आंकड़ा दिया गया है आपको आपके सामने, ठीक है। इसमें पूछ रहा है कि माध्य, माध्यिका और परास का औसत क्या है। चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। सबसे पहले आंकड़ा को हम क्या करेंगे, तो असेंडिंग ऑर्डर में लिख लेते हैं। अब देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर में लिख लिया मैंने यहाँ पे। अब देखिए माध्य निकालना है, तो माध्य यानी क्या होता है, औसत, यानी संख्याओं का योग बटा संख्याओं की संख्या। अगर इस संख्या को गिनेंगे आप तो दो दो चार छः दो आठ है, मतलब कितनी संख्या है, आठ है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, डिवाइड बाई एट हो जाएगा, सबको जोड़ देना है पहले, तो जोड़ेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पे आ जाएगा आपको दो सौ चौवालीस, आप लोग जोड़ करके देख सकते हैं, ठीक है, दो सौ चौवालीस आ जाएगा। अरे यार लिखा जाए। अब देखिए अब माध्यिका, तो माध्यिका क्या करते हैं, तो इसको गिनते हैं पहले, तो ये क्या है, इवन नंबर है, तो इवन नंबर हो और नंबर होता है तो बीच वाला लिख लेते हैं, अगर इवन नंबर है तो बीच से दो संख्या हटाएंगे, ठीक है, तो आठ है तो क्या करेंगे आप, तो तीन संख्या इधर से हटा दीजिए और तीन संख्या इधर से घटा दीजिए, ठीक है, बीच वाली जो संख्या है उसको जोड़ कर बटा में दो कर देंगे, तो सत्ताईस और चौंतीस को अगर आप जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, इकसठ बटा में दो कर देंगे, तो इसका भी कितना आ जाएगा, तीस दशमलव पाँच ही आ जाएगा, ठीक है। परास, परास बराबर होता है मतलब रेंज, मतलब सबसे बड़ी संख्या माइनस सबसे छोटी संख्या, तो पचपन है सबसे बड़ी संख्या, यहाँ पे देख सकते हैं आप, उसके बाद छोटी संख्या छः है, पचपन से छः जाएगा कितना बचेगा, तो आपको बच जाएगा उनचास। अब इन तीनों का क्या पूछ रहा है कि औसत पूछ रहा है, तो इन तीनों का हमें औसत बराबर क्या होता है, औसत बराबर क्या होता है, संख्याओं का योग बटा संख्याओं की संख्या, तो कितनी संख्या है, तीन है, अगर इन तीनों को जोड़ेंगे एक दो तीनों को, तो आपको आ जाएगा एक सौ दस, ठीक है, क्या साढ़े तीस साढ़े तीस कितना हो जाएगा, तो आपको हो जाएगा इकसठ, इकसठ उनचास कितना हो जाएगा, एक सौ दस, एक सौ दस बटा में तीन। तो अब जब इसको पूर्णांक में दिया है तो पूर्णांक में करेंगे तो क्या होगा, नीचे तीन का तीन हो जाएगा, तो यहाँ पे पूर्णांक में तोड़ेंगे तो छत्तीस पूर्णांक दो बटा तीन आ जाएगा, ठीक है, इसका राइट आंसर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, आप लोग यहाँ पे उसका आंसर देख सकते हैं। अगला प्रश्न, ये प्रश्न थोड़ा सा समझने लायक है, ठीक है। इसमें बोला है कि रुपया मतलब पंद्रह हज़ार आठ सौ रुपया की राशि नौ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का ब्याज, मतलब निकटतम रुपये तक आपको, मतलब इसमें जो है पूर्णांक या दशमलव में आएगा, ठीक है, ज्ञात कीजिए, मतलब दो वर्ष का ब्याज ज्ञात कीजिए जब ब्याज की गणना आठ माह में चक्रवृद्धि करके की जाती है, मतलब आठ महीना में उसको साल लग जा रहा है, आठ महीना में एक बार लगेगा, यानी दो वर्ष में कितना बार लग जाएगा, मतलब आ-, दो वर्ष में चौबीस महीना मतलब तीन बार। तो यहाँ पर टाइम कितना हो जाएगा आपको, टाइम हो जाएगा आपको तीन वर्ष, ठीक है, मतलब थ्री ईयर हो जाएगा। अब देखिए, अब यहाँ पे बोल रहा है नौ परसेंट वार्षिक ब्याज, मतलब बारह महीना का नौ परसेंट, तो यहाँ आठवें महीना पर चक्रवृद्धि हो जा रहा है, तो आठ, आठ महीना कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे जब निकालेंगे देखिए बारह महीना में कितना हो रहा है नौ परसेंट, तो नौ परसेंट कितना में बारह महीना में, तो आठ महीना में यहाँ पर निकाल लेंगे, तो तीन से तीन बार में, तीन से कट जाएगा ये चार बार में, तीन से ये कट जाएगा दो बार में, यानी छः परसेंट। तो आर बराबर यहाँ पर कितना आ जाएगा छः प्रतिशत, ठीक है। अब मूलधन दिया गया है पंद्रह हज़ार आठ सौ, पी दिया है कितना पंद्रह हज़ार आठ सौ, ठीक है। अब इसका चक्रवृद्धि ब्याज पूछ रहा है, चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, तो पी यानी मूलधन, तो मूलधन कितना है पंद्रह हज़ार आठ सौ। अब देखिए इसको हम थोड़ा सा छोटा करेंगे, ठीक है, तो मूलधन लिख लिया इंटू वन प्लस आर बटा में हंड्रेड लिख लिया यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा चक्रवृद्धि मिश्र धन आ जाएगा, इसमें से जो भी आएगा उसमें से आपको क्या करना है पंद्रह हज़ार आठ सौ घटा लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं निकाल देता हूँ, देखिए अब ऊपर समय होता है तो यहाँ पर समय लिख देता हूँ तीन ईयर्स, ठीक है। यहाँ कर जाएगा, ये कर जाएगा आपको, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा छः से आपको तीन गुना के छः कट जाएगा, पचास गुना के सौ कट जाएगा। तो यहाँ से हम इसको मिटा लेते हैं अब, नहीं सॉरी, यहाँ पर देखिए पंद्रह हज़ार आठ सौ यहाँ पर डायरेक्ट लिखते हैं हम पंद्रह हज़ार आठ सौ इंटू वन प्लस तीन बटा में पाँच, सॉरी पचास, तो कितना हो जाएगा पचास एवं पचास तीन तिरपन, तो तिरपन बटा में पचास कितना बार हो जाएगा तीन बार कर देंगे, तिरपन बटा में पचास, तिरपन बटा में पचास हो जाएगा, हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब क्या बोल दो जीरो से दो जीरो यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, अब देखिए, अब यहाँ पे कट जाएगा ये कितना बार में, दो से कटेगा दो सत्ते चौदह, दो नौ अठारह, उनासी बार में, दो से ये कट जाएगा पच्चीस बार में, ठीक है। तो ऊपर क्या बचा, ऊपर जो भी बचा है तो उसका मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ सेवेंटी नाइन तिरपन तिरपन तिरपन, यानी तिरपन का क्यू इंटू उनासी, तो गुना करेंगे तो इतना आ जाएगा, नीचे करेंगे तो पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। जब इसको डिवाइड करेंगे तो आपको यहाँ पे आएगा दशमलव में, देखिए अठारह आठ सौ अठारह, तो ये क्या आ गया, ये आपको आ गया आपको क्या, चक्रवृद्धि मिश्रधन। इसमें से आपको क्या करना है, तो इसमें से आपको पंद्रह हज़ार जो है, पंद्रह हज़ार आठ सौ, ठीक है, पंद्रह हज़ार आठ सौ ये घटा लेना है। जब घटाएंगे यहाँ पे तो आपको कितना आ जाएगा, आपको आएगा तीस अठारह, तीस अठारह दशमलव आपको आ जाएगा जीरो पाँच दो समथिंग आएगा, ठीक है, जीरो पाँच दो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मान के चलिए अब क्या हो गया, तो यहाँ पे किसके लमसम आ गया, यहाँ पे पूछा था निकटतम रुपये तक, तो तीस अठारह पॉइंट जीरो पाँच है, तो इसको क्या मानेंगे तीस अठारह, ठीक है। आप इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, अगर समझ में कुछ प्रॉब्लम हुई होगी तो फिर से देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसमें कुछ करना नहीं था, मूलधन दिया गया था, नौ परसेंट वार्षिक ब्याज दिया था, मतलब वार्षिक साधारण ब्याज लग रहा था, और बोल रहा था कि दो वर्ष का ब्याज, जबकि जो है आठवें महीना में इसको चक्रवृद्धि किया जाता है, तो मतलब आठ महीना का ब्याज निकाल लेंगे, बारह परसेंट, बारह महीना का नौ परसेंट, तो आठ महीना का निकालेंगे तो छः परसेंट आ जाएगा, तो इसीलिए आर बराबर छः परसेंट लेंगे। और आठवें महीना में किया जाता है तो दो वर्ष में कितना महीना होता है, चौबीस महीना, तो चौबीस महीना में कितना नहीं हो जाएगा, तीन वर्ष हो जाएगा, ठीक है। आठ वर्ष में इसमें साल लग जा रहा है एक तरफ से, तो उसमें कितना हो जाएगा, आठ तेरी के चौबीस, मतलब तीन वर्ष, तो उसका निकाल लेंगे पंद्रह हज़ार आठ सौ का तीन वर्ष का ब्याज निकाल लेंगे, मतलब चक्रवृद्धि मिश्रधन निकाल लेंगे, उसमें से घटा देंगे पंद्रह हज़ार आठ सौ, तो हो जाएगा आपको क्या, ये आ जाएगा ब्याज, ठीक है। इसमें ब्याज पूछ रहा था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, एक कक्षा में लड़कों और लड़कियों की औसत आयु क्रमशः चौदह दशमलव पाँच वर्ष और पंद्रह वर्ष है। यदि लड़कों और लड़कियों की संख्या का अनुपात दो अनुपात तीन है तो कक्षा में सभी छात्रों की औसत आयु क्या है। चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। अब देखिए हम इसमें एक से गुणा कर देते हैं, इसमें भी एक से गुणा कर देते हैं, ठीक है। मतलब दो संग दो एक्स और तीन एक्स क्या हो गया है, दो एक्स हो गया आपको लड़का और तीन एक्स क्या होगी लड़की की संख्या। लड़कों का औसत आयु कितना दिया है, चौदह दशमलव पाँच वर्ष, तो दो लड़के हैं तो कितना हो जाएंगे टोटल इसका, तो चौदह दशमलव पाँच इंटू टू इसका औसत वजन हो जाएगा। औसत वजन से गुणा कर देंगे तो क्या आ जाएगा, राइट वजन आ जाएगा दोनों का, प्लस पंद्रह इंटू तीन कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ये ये लड़कियों का औसत वजन हो जाएगा, मतलब वजन हो जाएगा टोटल वजन। अब बटा में तीन कर देंगे तो क्या आ जाएगा, औसत आ जाएगा। तो करेंगे यहाँ तो चौदह दूना अट्ठाईस एक उनतीस, अब पैंतालीस, उनतीस पैंतालीस जब जोड़ेंगे यहाँ पे आप तो कितना हो जाएगा आपको, उनतीस पैंतालीस हो जाएगा चौहत्तर, चौहत्तर बटा में तीन कर देंगे तो यहाँ पे इसका राइट आंसर आ जाएगा आपको तीन, तीन दूना के छः, एक बचा तीन चौके बारह, दो बचा तीन छक अठारह। सॉरी यहाँ पे देखिए गलत किया हूँ, ठीक है। यहाँ पे क्या है तो टोटल मतलब कितने हो जाएंगे, तो औसत का अनुपात हो जाएगा, मतलब संख्याओं का योग बटा संख्याओं की संख्या। तो इसमें लड़का और लड़की दोनों मिला के कितना है, पाँच ना है, तो यहाँ पे पाँच से डिवाइड होगा, ठीक है, पाँच से, तो पाँच से करेंगे तो चौदह पच्चीस सत्तर और पाँच आठ चालीस, चौदह दशमलव आठ आ जाएगा यहाँ पे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न फिर देखिए चार्ट दिया गया है, एक ही चार्ट से मतलब एक शिफ्ट में कम से कम दो तीन क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो उसको चार्ट को थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है।
यह कंपनी दिया गया है ए बी सी डी ई और बी संख्या दिया गया है, जब बेची गई यहाँ पे संख्या दी गई, ठीक है। यहाँ पर क्या बोल रहा है प्रश्न, सी और ई द्वारा एक साथ निर्मित इकाइयों की संख्या, सी और ई द्वारा, सी और ई द्वारा, ठीक है, निर्मित इकाइयों की संख्या, तो जोड़ लेते हैं सी प्लस ई, तो इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्योंकि छत्तीस और यहाँ पे चौवन है, निर्मित का ही पूछ रहा है यहाँ पे, ठीक है, निर्मित दिया है। अब क्या बोल रहा है, ए और डी द्वारा एक साथ बेची गई, ए और डी द्वारा एक साथ बेची गई, तो एक डी ए के द्वारा तीस बेची गई है, ए प्लस डी यहाँ पे कर लेते हैं, ए प्लस डी, ए के द्वारा कितना बेची गई है तीस, और डी के द्वारा कितना, तो छत्तीस, तो ये कितना हो जाएगा, छाछठ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि सी और ई द्वारा एक साथ निर्मित इकाइयों की संख्या तथा ए और डी द्वारा निर्मित, सॉरी एक साथ ए और डी द्वारा एक साथ बेची गई इकाइयों की संख्या का अनुपात, ठीक है। तो नब्बे बटा में क्या हो जाएगा, ए और सी और ई द्वारा कितना मतलब निर्मित किया गया है नब्बे, और ए और डी द्वारा कितना बेचा गया है छाछठ, तो यहाँ से करेंगे तीन से तो आपको कट जाएगा ये बीस, सॉरी छाछठ है यहाँ साठ लिखा, तो क्या हो जाएगा बाईस बार में कट जाएगा, तीन से ये कट जाएगा तीस बार में, ठीक है। अगर फिर काटेंगे तो पंद्रह दूना के तीस कट जाएगा ये, और ये कट जाएगा ग्यारह दूना के बाईस। तो यहाँ पे अनुपात में अगर इसको करेंगे तो क्या हो जाएगा पंद्रह रेशियो ग्यारह, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा, आप कटेगा नहीं तो इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह रेशियो ग्यारह, यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ये दिया गया है आपको और इसका जो पूछ रहा है इसका मान किसके बीच निहित है पूछ रहा है, ठीक है। तो ये बोडमास है, इसको हम सोल्यूशन करते हैं, पहले सभी कोष्ठों को पहले करते हैं, ठीक है। तो पहले यहाँ से देखेंगे तो ये कोष्ठ छोटा कोष्ठ यहाँ पे है, तो इस कोष्ठ को सॉल्व करते हैं। पहले छोटा छोटा कोष्ठ को मतलब तोड़ लीजिए, पहले हम इसको ही क्लियर कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, सबसे पहले आपको क्या बताया है मैंने, मतलब बोडमास क्या बोलता है कि बोडमास के रूल के तहत पहले ऑफ का काम होता है, ठीक है। तो ऑफ को हटाएंगे यहाँ तो कितना हो जाएगा छः, छः कम छः और दशमलव कितना है तो दो अंक के यहाँ एक तीन अंक, तो तीन अंक के पहले यानी यहाँ पे तीन एक हज़ार से गुणा कर देंगे, ठीक है। अब देखिए तीन भागा दिया है, ठीक है, तीन भागा मतलब छः बटा एक हज़ार, तो तीन। अब देखिए अब ऐसे आप समझ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि छः एकम छः हो गया, तीन अंक दो अंक उधर था एक अंक इधर था, तीन अंक के पहले दशमलव बैठा दिया, ठीक है, डिवाइड है। अब देखिए यहाँ पर मान लेते हैं तीन, तो तीन अगर लिखेंगे तो दशमलव हटाएंगे तो क्या हो जाएगा सौ हो जाएगा, और डिवाइड को अगर करेंगे देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा तीन बटा में सौ इंटू, और गुणा में चेंज करेंगे तो छः क्या हो जाएगा ऊपर है तो क्या आ जाएगा नीचे चला जाएगा, ऊपर क्या हो जाएगा तीन अंक है तो तीन जीरो मतलब एक हज़ार, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तीन से कट जाएगा दो बार में, दो से एक कट जाएगा पाँच बार में, यानी इसका मान कितना आ गया पाँच आ गया। वैसे ही अब इसका निकालते हैं इस छोटा कोष्ठ का, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे अगर तो क्या है तो है जीरो दशमलव छः, तो जीरो दशमलव छः यानी छः बटा दस लिख देते हैं इंटू पचास बहत्तर बटा में सौ, दो अंक के तो सौ लिख देते हैं, प्लस आठ डिवाइड बाई सोलह, तो आठ बटा में यहाँ पे दस और डिवाइड को हम क्या करेंगे गुणा में कर देंगे तो क्या हो जाएगा एक बटा में सोलह, ठीक है। आठ से ये कितना बार कट जाएगा दो बार में। अब देखिए और यहाँ पे क्या हो जाएगा तो पच्चीस से ये तीन बार में, पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस से ये चार बार में, ये दो से दो बार में, ये तीन से तीन से दो बार में, ठीक है, सॉरी दो से तीन बार में और दो से दो बार में। ऊपर क्या बचा, तो इधर बचा है नौ, तितरी के नौ, नौ बटा में बीस, ठीक है, इधर हो गया क्या नौ बटा में बीस प्लस यहाँ क्या बचा एक बटा में बीस, तो कितना हो जाएगा ये दस बटा में, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दस बटा में आपको आ जाएगा दस बटा में बीस आ जाएगा, यानी जीरो से जीरो कैंसिल, यानी एक बटा में दो, तो इसका मान कितना आ गया वन बाई टू। अब आगे देखिए अब क्या किएंगे, तो जब इसको तो कोष्ठ को तोड़ दिए तो यहाँ पे कितना, यहाँ क्या है डिवाइड है पहले, यहाँ प्लस है तो प्लस वाला बाद में होगा, तो अब क्या बचेगा नौ दशमलव पाँच है तो पंचानवे लिख लेते हैं, बटा में दस कर देते हैं, ठीक है, नौ दशमलव पाँच हो जाएगा। डिवाइड को गुणा में चेंज करेंगे तो एक बटा दो है तो क्या हो जाएगा यहाँ दो हो जाएगा, दो से पाँच बार में ये कैंसिल हो जाएगा, पाँच से ये कितना बार में उन्नीस बार में, यानी इधर कितना आ गया टोटल, इसका यहाँ से यहाँ तक टोटल कितना आ गया, यहाँ से यहाँ तक आपको आ गया उन्नीस, ठीक है, और यहाँ पे उन्नीस आ गया प्लस जीरो दशमलव सात पाँच है तो कितना हो जाएगा आपको यहाँ पे हो जाएगा उन्नीस दशमलव सात पाँच हो जाएगा। अब देखिए यहाँ डिवाइड है तो डिवाइड कर देंगे तो उन्नीस दशमलव सात पाँच बटा में पाँच कर देंगे, उन्नीस दशमलव सात पाँच बटा में पाँच कर देंगे, तो जब पाँच से इसको करेंगे तो कितना बार में कटेगा, तो पाँच तिहाई पंद्रह दशमलव बचा कितना चार बचा, तो पाँच नौ पैंतालीस, दो बचा पचास पच्चीस, यानी आ गया तीन दशमलव नौ पाँच। तो ये किसके बीच आएगा, तो तीन और चार के बीच। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, एक दुकानदार एक वस्तु का क्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य से, ठीक है, एक वस्तु का जो मूल्य है उसके क्रय मूल्य से पच्चीस परसेंट ऊपर अंकित करता है। मतलब जो सौ रुपया पहले था उसको क्या रख रहा है पच्चीस परसेंट बढ़ा करके, मतलब एक सौ पच्चीस परसेंट कर दे रहा है, ठीक है। अपने आप में पहले कितना होगा हंड्रेड परसेंट, तो देखिए मैंने मान लिया उसका क्या एक सौ रुपया मान लिया क्रय मूल्य, इसको क्या कर रहा है पच्चीस परसेंट बढ़ा दे रहा है, मतलब पहले सौ परसेंट में खरीदा था अब कितना कर रहा है एक सौ पच्चीस परसेंट उस पर लिख दे रहा है, ठीक है, तो एक सौ पच्चीस परसेंट। अब क्या बोल रहा है बाजार मूल्य पर दस, तो ये क्या हो गया आपको एक का एक सौ पच्चीस परसेंट क्या हो गया बाजार मूल्य। इस पर बोल रहा है कि दस परसेंट छूट देने के बाद दस परसेंट छूट जाएगा तो कितना हो जाएगा नब्बे परसेंट हो जाएगा बटा में सौ बराबर। अब क्या बोला है वस्तु को सात सौ बीस रुपये में बेच देता है, तो सात सौ बीस यहाँ पे हो गया बराबर, ठीक है। क्रय मूल्य का बोल रहा है कुछ पच्चीस परसेंट ऊपर, तो एक सौ पच्चीस बटा में सौ का दस परसेंट छूट तो नब्बे बटा में सौ बराबर सात सौ बीस। यहाँ से क्या निकल जाएगा हमारा क्रय मूल्य। चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। पच्चीस से ये कट जाएगा आपको पाँच बार में, पच्चीस से आपको ये पाँच बार में, पच्चीस से ये कट जाएगा चार बार में, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, और नौ से अगर इसको काटेंगे तो अस्सी बार में ये कट जाएगा, पाँच से करेंगे तो पाँच से ये कट जाएगा आपको सोलह बार में, ठीक है। और इधर क्या बचा एक बराबर क्या आ जाएगा तो सोलह चौके चौंसठ यानी छः सौ चालीस, क्योंकि चार इंटू दस इधर बचा हुआ है, ठीक है, तो उधर जाएगा तो क्या होगा गुणा हो जाएगा। तो यहाँ पर कितना आ गया एक्स बराबर हमको आ गया छः सौ चालीस रुपया। तो अब क्या बोल रहा है आगे, तो यहाँ पर मूल्य क्रय मूल्य हमको पता चल गया छः सौ चालीस रुपया। यहाँ बोल रहा है वस्तु के क्रय मूल्य, तो वस्तु का क्रय मूल्य छः सौ चालीस रुपया यहाँ पता चल गया मेरे को, ठीक है। अब आगे देखिए, और बाजार मूल्य के बीच का अंतर कितना है, तो बाजार मूल्य कितना था तो बाजार मूल्य मतलब छः सौ चालीस, आप कितना अंकित किया था बाजार मूल्य के लिए, तो एक सौ पच्चीस परसेंट कर दिया था, ठीक है, मतलब पच्चीस परसेंट बढ़ा दिया था। छः सौ पच्चीस का एक सौ पच्चीस परसेंट निकाल देंगे यहाँ से, ये पच्चीस से पाँच बार में, पच्चीस से ये कर जाएगा चार बार में, ये चार से कर जाएगा कितना बार में, सोलह बार में, मतलब एक सौ साठ बार में, सोलह पच्चीस अस्सी, तो ये कितना हो गया बाजार मूल्य आठ सौ रुपया, क्योंकि खरीदा था छः सौ चालीस रुपये में पच्चीस परसेंट बढ़ा रहा था तो एक सौ पच्चीस परसेंट निकाल दिए, तो मतलब बाजार मूल्य ये हो गया छः सौ चालीस का एक सौ पच्चीस परसेंट, तो आठ सौ रुपया ये हो गया। और खरीदा कितना में, छः सौ चालीस रुपये में, दोनों का अंतर पूछ रहा है, तो दोनों का अंतर निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ साठ आ जाएगा। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न इसमें दिया गया है कंपनी, फिर मतलब वही वाला चार्ट आ गया, ठीक है, उसी shift में। अब देखिए इसको क्या बोल रहा है, कंपनी दिया गया है, इधर देख सकते हैं आप लोग, ए से लेकर ई तक निर्मित इकाइयों की संख्या हज़ार में दिया गया है, बेची गई बेची गई का संख्या दिया गया है, मतलब कितने बेचे गए हैं, ठीक है। अब पूछ रहा है किस कंपनी ने उसके द्वारा निर्मित इकाइयों की तुलना में इकाइयों में, देखिए यहाँ टाइपिंग थोड़ा सा छोड़ दिया है, तो यहाँ पर क्या होगा कि इसका राइट राइट प्रश्न सुन लीजिएगा ध्यान से, किस कंपनी ने उसके द्वारा निर्मित इकाइयों की तुलना में बेची गई इकाइयों, ठीक है, यहाँ बेची गई इकाइयों के उच्चतम प्रतिशत की बिक्री की है, ठीक है, नहीं सही है, ठीक है। आगे आके इकाइयों के उच्चतम प्रतिशत की बिक्री किसने की, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अब सबका पहले निकाल लेंगे। इसमें कितना बेचा गया है, तीस में, ए वाला का है तीस बटा में क्या हो जाएगा बयालीस, तीस बेचा है बयालीस में, परसेंटेज सबका निकालना है, ठीक है। ऐसे ही बत्तीस बटा में पैंतालीस हो जाएगा बी के लिए, बत्तीस बटा में पैंतालीस, सी के लिए ऐसे ही हो जाएगा छः छब्बीस बटा में छत्तीस, यानी इसके बेची गई संख्या ऊपर हो जाएगी और बटा में निर्मित संख्या नीचे हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए इसी का निकालना है, तो जब निकालेंगे अगर आप तो ए का अगर देखिए मैंने पॉइंट कर लिखा है, आप, आप लोग एग्जाम में अगर बैठेंगे तो पूरा कर लीजिएगा, ठीक है, दशमलव के तीन या चार अंक तक जाइएगा, ठीक है। तो आप लोग करेंगे, देखिए कर रख के बता दे रहा हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे जब करेंगे देखिए यहाँ करेंगे तीस बटा बयालीस तो आएगा जीरो दशमलव सात एक चार, यहाँ आप करेंगे बत्तीस बटा पैंतालीस तो आएगा बी वाला में जीरो सात एक, मतलब आप लोग ऐसे ही करते जाएंगे तो टोटल इतना आएगा, ठीक है। इसमें पूछ रहा है किसका उच्चतम प्रतिशत बिक्री है, तो किसका है, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जीरो दशमलव सात चार जीरो, यानी किसका है ये, ई का। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, उसका आंसर यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न ये दिया गया सत्रह चौदह बाईस और अठारह में से एक्स घटाया जाता है, तो ये संख्याएं इसी क्रम में समानुपात समानुपात में होती हैं, तो नौ एक्स और पाँच एक्स के मध्य समानुपात क्या है, चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सत्रह बटा में चौदह हो जाएगा और बराबर क्या हो जाएगा इधर बाईस बटा में अठारह। अब बोल रहा है कि दोनों में से एक्स घटाया जाता है, मान लीजिए इधर भी एक्स घटाएंगे, यहाँ पे भी एक्स घटाएंगे, यहाँ पे भी एक्स घटाएंगे और यहाँ पे भी एक्स घटाएंगे, तो कौन सी ऐसी संख्या घटाएंगे जबकि बराबर हो जाएगा, ठीक है, दोनों तरफ का अनुपात मतलब समानुपात यानी बराबर हो जाएगा, ठीक है, दोनों तरफ का बराबर आएगा। तो यहाँ पे अपने मन से भी घटा सकते हैं कि मतलब एक्स की जगह पर कौन सी ऐसी संख्या रखेंगे कि दोनों तरफ का अनुपात जो है बराबर आ जाएगा, ठीक है। हम एक्स के जगह पर हम यहाँ पे दो रखते हैं, मान लीजिए घटाएंगे तो सोलह बटा में क्या हो जाएगा तेरह, और यहाँ पे घटाएंगे तो इक्कीस बटा में सत्रह, तो जो कि कटेगा नहीं बिल्कुल, ठीक है, दोनों तरफ से हम नहीं होगा।
अब दो घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, ये पंद्रह हो जाएगा और ये बारह हो जाएगा, बराबर ये कितना हो जाएगा बीस और ये हो जाएगा सोलह। अब देखिए, अब अगर काटेंगे यहाँ से तो कितना बार में कटेगा, तीन से पाँच बार में कट जाएगा, तीन से चार बार में कट जाएगा। यहाँ पे चार से ये पाँच बार में कट जाएगा, ये कट जाएगा चार से चार बार में, यानी पाँच बटा चार बारह पाँच बटा चार, यानी आ रहा है, ठीक है। तो एक्स बराबर क्या यहाँ पे रखे थे हम, एक्स बराबर दो रखे हैं, ठीक है। अब देखिए आगे क्या पूछ रहा था, नौ एक्स और पाँच एक्स का माध्य समानुपात। तो माध्य समानुपात बराबर क्या होता है, अंडर रूट ए बी। तो अंडर रूट ए बी करेंगे तो नौ एक्स इंटू पाँच एक्स यानी पैंतालीस एक्स, ठीक है। पैंतालीस हो गया एक्स, तो पैंतालीस सॉरी पैंतालीस एक्स नहीं होगा, नौ एक्स इंटू पाँच एक्स तो क्या हो जाएगा, पैंतालीस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, पैंतालीस इंटू एक्स के जगह क्या टू इंटू टू रख देंगे। जब इसको बाहर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ से क्या निकलेगा, तीन रूट तीन के नौ, नौ पच्चीस पैंतालीस, यानी तीन रूट पाँच इंटू यहाँ से दो निकल जाएगा, ठीक है, तो दो हो जाएगा, तो यानी कितना हो जाएगा, छः रूट पाँच हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा छः रूट पाँच। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं छः रूट पाँच आया हुआ है, ठीक है। अगला प्रश्न, अपनी सामान्य चाल की पचहत्तर परसेंट, मतलब कोई व्यक्ति है जो कि पचहत्तर परसेंट चाल से चलते हुए, सॉरी यहाँ पे नाम दिया गया है, ठीक है, प्रश्न ही पढ़ लेते हैं। अपनी सामान्य चाल की पचहत्तर परसेंट चाल पर चलते हुए रघु अपने कार्यालय अस्सी मिनट देर से पहुंचा। यह दूरी तय करने में उसको लगने वाला सामान्य समय घंटों में कितना है, घंटों में पूछ रहा है, ठीक है। चलिए हम यहाँ पे इसका सोल्यूशन करते हैं। पचहत्तर परसेंट यानी कोई भी अपने दूरी में क्या हो जाएगा, पचहत्तर बटा में सौ कर देंगे तो पच्चीस या पचहत्तर और पच्चीस चौके सौ, मान लेते हैं टोटल दूरी एक्स है, ठीक है। तो अब क्या हो गया, तीन, तीन बटा चार चाल से चल रहा है तो कितना लग रहा है इसको, अस्सी मिनट देरी हो रहा है, ठीक है, अस्सी मिनट देर से पहुंच रहा है, ठीक है। अब देखिए जब, जबकि देखिए यानी इसको चलना चाहिए था चार से, बट कितना से चल रहा है, मतलब चार अनुपात चल रहा था बट चल रहा है तीन अनुपात में। तो ये क्या हो गया, ये, ये तो चाल हो गया, और चाल के ठीक विपरीत समय हो जाएगा, यानी तीन से अब कितना हो गया चार, मतलब पहले तीन, तीन रेशियो ले रहा था समय, बट अब चार रेशियो ले रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे कितना देरी कर रहा है, तो एक रेशियो, तो एक रेशियो बराबर यही न, यही न दिया है अस्सी मिनट, ठीक है। तो टोटल कितना हो जाएगा रेशियो, इसको, इसको टोटल चल रहा था चार रेशियो में, बट चल रहा है तीन रेशियो में, तो समय उसका उल्टा हो जाएगा, मतलब तीन समय ज़्यादा लगेगा। पहले तीन से चल रहा था बट अब क्या कर रहा है, मतलब पहले ले रहा था तीन अनुपात बट अब चार अनुपात समय ले रहा है, ठीक है। तो एक रेशियो को देरी करने में कितना ले रहा है, मतलब एक रेशियो लेट हो रहा है तो अस्सी मिनट ले रहा है, अस्सी मिनट हो गया यहाँ पे। और वो किस चाल से चल रहा है, तीन रेशियो से, तो कितना हो जाएगा अस्सी मिनट में तीन का अनुपात चलेगा तो कितना चलेगा दो सौ, मतलब अस्सी मिनट के स्पीड से अगर उसको तीन किलोमीटर जाना, मान लीजिए दूरी हो गया तीन किलोमीटर, तो तीन किलोमीटर जाना होगा तो कितना लगेगा, दो सौ चालीस मिनट लगेगा, ठीक है।
तो तीन से तो चलना है इसको, ठीक है। तो तीन से चलेगा मतलब क्या बोल रहा है यहाँ पे, समझ क्वेश्चन समझ लीजिए फिर से। पचहत्तर परसेंट चाल पर चलते हुए रवि अपने जो रघु है अपने कार्यालय अस्सी मिनट देर से पहुंचा है, मतलब तीन बटा में चार हो गया यहाँ पे, तो चार से तीन चला चाल, तो समय हो गया तीन से चार, तो एक रेशियो बराबर अस्सी मिनट, यानी तीन रेशियो से चलेगा, ठीक है। तीन रेशियो तो तीन रेशियो चलना होता तीन दो सौ अस्सी मिनट लगता है, यहाँ पे घंटा में पूछ रहा है, ठीक है। मतलब वही दूरी पचहत्तर से ही चलेगा, बट उतनी ही दूरी को तय करने में कितना लगेगा, तो दो सौ चालीस मिनट लगेगा, यानी घंटा में करेंगे तो जीरो से जीरो छः चौके चौबीस, यानी चार घंटा हो जाएगा। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। अगर समझ में नहीं आएगा तो दोबारा देख लीजिएगा, नहीं तो नीचे कमेंट कीजिएगा, फिर से समझा दूंगा। अगला प्रश्न है, अमीना अपनी आय का सोलह परसेंट बचाती है, अब उसकी आय में बीस परसेंट की वृद्धि हो गई है, लेकिन अब वह पहले की तरह ही बचत करती है, उसके व्यय में हुई प्रतिशत वृद्धि कितनी है। अब यहाँ पे क्या कर रहा है, तो पहले तो आमदनी होगा यानी आय होगा, ठीक है, आय, आय के बाद क्या बोल रहा है, खर्चा, सॉरी बचत, ठीक है। तो आय के बाद वो रख लेते हैं हम यहाँ पे बचत यानी सेविंग, ठीक है। उसके बाद खर्च लिख देते हैं मतलब व्यय, ठीक है। मान लेते हैं इसकी आय सौ रुपया थी, ठीक है, अपने आप सोलह परसेंट बचाती थी उस समय, सोलह परसेंट हो गया मतलब सोलह रुपये बचाती थी, तो खर्च कितना करती थी, तो यहाँ पे करती थी आपको सौ माइनस चौरासी यानी सौ रुपया कमाई, सोलह रुपया खर्चा कर तो बचा, मतलब कि सौ सॉरी सौ रुपया कमाई है और सोलह रुपया बचत की है, यानी खर्चा कितना हुआ है चौरासी रुपया। अब क्या बोल रहा है कि अब उसकी आय में बीस परसेंट की वृद्धि हो गई है, तो आय में बीस परसेंट की वृद्धि, पहले सौ रुपया था अब कितना हो जाएगा एक सौ बीस रुपया। और फिर आगे क्या बोला, लेकिन वह अब भी पहले की तरह ही बचत करती है, तो पहले की तरह यानी सोलह रुपया ही फिर बचाती है, ठीक है। तो खर्चा कितना कर रही है, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे एक सौ चार हो जाएगा। अब देखिए क्या प्रश्न बोल रहा है कि उसकी व्यय में हुई प्रतिशत वृद्धि कितनी है, तो कितना बढ़ा है चौबीस बढ़ा है, कितने पे, तो यहाँ पे चौबीस रुपये बढ़ा है, कितने पे, पहले चौरासी रुपया था, चौरासी पे बढ़ गया, इंटू सौ कर देंगे, यहाँ पे निकाल लीजिएगा, छः से चार से करेंगे तो छः बार में, चार से इसको करेंगे तो इक्कीस बार में कट जाएगा, ठीक है। और इसको करेंगे तो तीन से दो बार में, तीन से ये कट जाएगा सात बार में, यानी दो सौ बाईस सात आ जाएगा। यहाँ दशमलव में दिया है तो क्या करेंगे, सात दूना के चौदह, छः बचा छः सात आठ छप्पन। अब देखिए प्रश्न के अनुसार तो मैंने यहाँ पे सही कर लिया है, क्योंकि यहाँ पे देखिए दो यहाँ पे भी गलती नहीं किया है, जो प्रश्न दिया था उसके अनुसार कि मतलब सौ रुपया आमदनी हो रहा है तो सोलह रुपया खर्च करेगा तो कितना बच रहा है, मान लिया है मैंने कि सौ रुपया आमदनी हो रहा है, सोलह रुपये बचाती है तो सोलह रुपये बचा दिया यहाँ पे सेविंग अपनी। अब उसकी आय जो बीस परसेंट वृद्धि हो जा रही है। अब देखिए पहले सौ रुपया तो बस सोलह रुपये बचत की तो व्यय कितना करेगी चौरासी रुपया। अब आमदनी जो है बीस परसेंट बढ़ जा रहा है तो एक सौ बीस रुपया हो गया, खर्चा उतना ही हो रहा है। तो चलिए यानी बचत अभी पहले की तरह बचत करती है तो पहले की तरह मतलब सोलह रुपये फिर बचाई सोलह रुपया, ठीक है। अब उसके व्यय में हुई प्रतिशत वृद्धि कितनी है, तो ये पूछ रहा है, तो हम कितना सोलह मतलब बढ़ रहा है आपको चौबीस रुपये बढ़ जा रहा है। देखिए बनाने का सब सही तरीका सही था, ठीक है। यहाँ पे देखिए गलत कर रहा हूँ, चौरासी रुपया पहले था अब एक सौ चार रुपया हो जा रहा है, तो कितना बढ़ रहा है बीस रुपया ना बढ़ रहा है, यहाँ पे चौबीस लिखा गया है, ठीक है। यहाँ पे गलती हुआ है, यहाँ पर बीस होगा, ठीक है। बीस बटा में चौरासी इंटू सौ कर देंगे तो अब क्या हो जाएगा, अब देखिए पाँच से ये कट जाए, सॉरी चार से ये कट जाएगा पाँच बार में, चार पच्चीस बीस, और ये कट जाएगा इक्कीस बार में, तो ऊपर क्या आ जाएगा पाँच सौ बटा में इक्कीस, यानी पाँच सौ बटा में इक्कीस यहाँ पर हम लिख लेते हैं, ठीक है। अब इसको जब दशमलव में आप करेंगे तो आ जाएगा आपको तेईस दशमलव आठ आ जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला, ठीक है। अगला प्रश्न, चौवालीस सेंटीमीटर के ठोस धात धात्विक घन से दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाली, इन दोनों यहाँ पे यूनिट सेम है, सेंटीमीटर त्रिज्या वाली कितनी गोलाकार गेंदें बनाई जा सकती है। पाई बराबर आपको बाईस बटा सात लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, तो घन का आयतन कितना हो जाएगा, एक क्यूब, तो कितना हो जाएगा चौवालीस इंटू चौवालीस इंटू चौवालीस कर देंगे, भुजा दिया है यहाँ पे, ठीक है, चौवालीस इंटू चौवालीस हो गया। आगे देखिए इसे क्या कहता जाता है, तो गोलाकार गेंदे जिसकी त्रिज्या कितनी है दो सेंटीमीटर, तो गोलाकार का आयतन कितना हो जाएगा गोलाकार फोर बाई थ्री, फोर यहाँ नीचे ना थ्री लिख करके हम क्या कर देते हैं ऊपर थ्री लिख देते हैं, ठीक है, यहाँ पे हम लिख देते हैं, ठीक है, फोर बाई थ्री हो गया पाई आर क्यू, तो पाई का मान क्या कर रहा है बाईस बटा सात लेना है, बाईस यहाँ रख दिए, सात चला जाएगा ऊपर, ठीक है, बाईस बटा सात हो गया, पाई आर हो गया क्यू, तो दो का क्यू यानी दो दूना के दो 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 लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे बना देंगे, तो यहाँ पे करेंगे तो देखिए चार से ये ग्यारह बार में, बाईस से ये दो बार में, दो दूना के चार ये कर जाएगा ग्यारह बार में, ठीक है। अब बचा क्या बार, और यहाँ पे दो से दो कैंसिल, तो यहाँ पे क्या बचेगा तीन सत्ते इक्कीस इंटू ग्यारह इंटू ग्यारह, तो ग्यारह एक सौ इक्कीस हो गया, ठीक है, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस, इक्कीस से गुणा करेंगे तो इक्कीस से कम इक्कीस, इक्कीस दूना के बयालीस, दो चौवालीस, हाथ में लगा चार, इक्कीस से कम इक्कीस चार पच्चीस, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन तीन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे कुछ नहीं किए हैं, घन का आयतन बटा में कर दिए हैं गोला का आयतन। अगला प्रश्न, मान लें एक्स वह सबसे छोटी संख्या है जिसे दस, बारह, चौदह और सोलह से विभाजित करने पर शेष क्रमशः दो, चार, छः, आठ प्राप्त होता है, ठीक है, किंतु एक्स जो है सत्रह से विभाज्य है, यानी एक्स जो संख्या है छोटी से छोटी संख्या वो सत्रह से विभाज्य होगी। जब एक्स को बावन से विभाजित किया जाता है, मतलब उसी संख्या को अगर बावन से विभाजित करेंगे तो भागफल कितना होगा, भागफल पूछ रहा है, ठीक है, यहाँ ध्यान रखिएगा। चलिए हम इसका सोल्यूशन बताते हैं। सबसे पहले हमको एलसीएम निकालना होगा दस, बारह, चौदह और सोलह का, ठीक है। जब यहाँ पे एलसीएम निकालेंगे तो आप लोग निकाल सकते हैं, निकालेंगे तो आएगा सोलह सौ अस्सी, ठीक है। अब सोलह सौ अस्सी, अब क्या बोल रहा है कि शेषफल जो है इतना बच रहा है, दो आठ सौ मतलब क्रम से करेंगे तो टोटल का अनुपात देखिए दस में से दो जाएगा आठ, बारह में से बारह वाला करेंगे, बारह से अगर गुना करेंगे उसमें तो बचेगा चार, तो मैं यानी दोनों का जो है अनुपात कितना है, मतलब सभी का अंतर कितना है आठ है, तो इसमें से हम क्या कर देंगे आठ माइनस कर देंगे, यहाँ पे के कर देंगे बटा में, यानी आठ सब में शेषफल मतलब यूनिट लेंगे तो आठ सब में बच जाएगा, ठीक है। तब यहाँ पे सोलह सौ अस्सी के माइनस आठ बटा में क्या कर देंगे सत्रह, ये मतलब विभाज्य होना चाहिए। सत्रह से जब इसको कटाएंगे तो ये आपको शेष बच जाएगा आपको कितना, सत्रह से अगर डिवाइड अगर देंगे यहाँ पे तो कट जाएगा, बचेगा आपको कितना, तो बच जाएगा आपको चौदह, तो यहाँ पे बच जाएगा आपको चौदह, शेष बच जाएगा, ठीक है। चौदह के माइनस आठ कर दिए यहाँ पे बटा में सत्रह। के के जगह पर ऐसी कौन सी संख्या रखेंगे जो कि सत्रह से विभाज्य हो जाएगी, तो यहाँ पे अगर वन रखेंगे तो चौदह माइनस आठ यानी छः हो जाएगा, दो रखेंगे तो अट्ठाईस माइनस आठ बीस हो जाएगा, नहीं कटेगा। अगर तीन रखते हैं तो बयालीस माइनस आठ यानी कितना आ जाएगा, चौंतीस बटा में सत्रह, जो कि ये डिविजुअल हो जाएगा। यानी हमको के की जगह पर क्या रखना है, थ्री रखना है, ठीक है। के की जगह पर हम रख लेंगे थ्री, तो ये ओरिजिनल संख्या आ जाएगी सोलह सौ अस्सी के माइनस आठ, ये क्या है, ओरिजिनल संख्या है। अब इसको क्या बोल रहा है कि सत्रह से डिवाइड देना, डिवाइड देना है, ठीक है, मतलब भाग देना है। सोलह सौ अस्सी से तीन में गुणा कर दीजिए, यहाँ पे के की जगह पर थ्री रख देंगे तो करेंगे आपको तो कितना आ जाएगा, पचा-, पचास चालीस माइनस आठ कर देंगे बटा में बावन कर देंगे, क्योंकि बावन से डिवाइड करने के लिए कर रहा है। तो यहाँ पे डिवाइड कीजिएगा तो देखिए, तो यहाँ पे आपको आएगा छियानवे, ठीक है, छियानवे भागफल आएगा और शेषफल भी कुछ आ सकता है, आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप लोग करिएगा तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा छियानवे। शेषफल से कोई मतलब नहीं है, भागफल से यहाँ पूछ रहा है तो भागफल लिख देंगे। अब देखिए मैंने यहाँ पे क्या किया है, शॉर्ट में एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले इसका एलसीएम निकाला, ठीक है। एलसीएम निकालने के बाद उसमें से आठ घटाया, आठ क्यों घटाया तो देखिए यहाँ पर अगर देखेंगे शेष जो है दो चार छः आठ, यानी दस में से दो जाएगा आठ, बारह में से चार जाएगा आठ, चौदह में से छः, चौदह से अगर करते हैं मतलब वो संख्या को विभाजित तो छः बच जाता है, यानी आठ का जो है सब में अंतराल है। तो इसलिए क्या करेंगे हम आठ को इसमें घटा लेंगे, जो संख्या आएगी उसमें से आठ घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, ये सभी से डिविजुअल हो जाएगा। आगे क्या बोला है, एक से जो संख्या है वो सत्रह से विभाज्य है, तो जो टोटली संख्या ये क्या हो जाएगा सोलह सौ अस्सी, मतलब एलसीएम निकालेंगे तब संख्या आ जाएगा, उसमें के मतलब के से गुणा कर देंगे, माइनस आठ कर दिए बटा में सत्रह, ठीक है। सत्रह से डिविजल करने के लिए क्या किया हम के की जगह थ्री रखेंगे तो कट जाएगा, ठीक है। अब आगे के जगह थ्री, तो थ्री संख्या के के जगह थ्री रख देंगे तो संख्या हो जाएगी, उसमें साठ घटा देंगे, आठ घटा के बावन से डिवाइड देंगे तो आएगा आपको छियानवे, ठीक है। अगला प्रश्न, ए बी और सी एक साथ कार्य करके एक काम को चौबीस दिनों में पूरा कर सकते हैं। चार दिनों तक एक साथ काम करने के बाद सी ने काम छोड़ दिया। ए और बी ने शेष काम को तीस दिनों में पूरा किया। उसी कार्य को सी द्वारा अकेले करने में कितना समय लगेगा, मतलब दिन पूछ रहा है, ठीक है। चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। देखिए जैसे दिया है वैसे हम लिख लेंगे। यहाँ पे क्या बोला है, ए बी सी तीनों मिल करके, यानी A plus B plus C तीनों मिलकर कितना दिन में कर रहे हैं, चौबीस दिनों, चौबीस दिनों में पूरा कर सकते हैं, ठीक है। बट चार दिन काम किए हैं, मतलब चार दिन काम किए हैं, चौबीस दिनों में कर सकते थे, ठीक है। टोटल काम यहाँ से कितना लिया चार थक चौबीस, यानी एक बटा छः काम, ये काम का जो टोटल काम था एक बटा छः हिस्सा कर दिए हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, ए और बी शेष काम को, मतलब एक बटा छः हो गया तो अब कितना काम बचेगा, पाँच बटा छः। तो पाँच बटा छः काम को कितने किया है, कितना दिन में किया है, तीस दिनों में। ये किसने किया है, तो ए प्लस बी ने, ए प्लस बी ने कितने दिनों में किया है। अब देखिए पाँच बटा छः काम किया है जो तीस दिनों में, तो यहाँ से कितने दिनों में कर सकते थे अगर एक काम करेंगे तो, तो ये कर जाएगा पाँच छः का तीस, यानी छत्तीस दिनों में करेंगे। देखिए यहाँ पे तीनों मिलकर कर सकते थे चार दिन, सॉरी चार दिन काम किए हैं और चौबीस दिन में पूरा कर सकते थे, तो मतलब कितना काम कर दिए, तो चार बटा में चौबीस यानी एक बटा छः हिस्सा काम कर दिए, बचा कितना पाँच बटा छः, तो उसको कितने की कितने दिनों में B plus C sorry A plus B मिल करके तीस दिनों में पूरा कर रहे हैं। तो ए प्लस बी में कर दिया हम पाँच बटा में छः काम बराबर तीस दिन, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, यानी ए प्लस बी मिलकर करेंगे तो छत्तीस दिनों में करेंगे, और ये दोनों मिलकर करेंगे तो तीनों में रहेंगे साथ में तो कितना दिन में, चौबीस दिन में। यहाँ पे एलसीएम निकाल लेंगे तो बहत्तर काम हो जाएगा, ठीक है। तो इसका कैपेसिटी कितना आ जाएगा, एक दिन में कितना कर सकते हैं तीनों मिलकर तीन, और ये मिलेंगे तो कितना, तो दो, ठीक है। तो पूछ रहा है सी का, सी अकेले कितना दिन में, तो सी अगर देखिए ए प्लस बी अगर यहाँ पर हटा देते हैं, ए प्लस बी का दो है तो सी का कितना हो जाएगा, A plus B plus C मिलके अगर करेंगे एक दिन में तो तीन करेंगे, और ए बी दो कर रहा है तो सी कितना करेगा, एक करेगा, तो एक से डिवाइजेबल कर देंगे तो कितना आ जाएगा, बहत्तर दिन, यहाँ पे इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन तीन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, एक लंबवृत्तीय शंकु का आयतन दो हज़ार चार सौ चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है, यदि इसके आधार की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर है तो इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल सेंटीमीटर स्क्वायर ज्ञात कीजिए। पाई का मान बाईस बटा सात लेना है। यहाँ पर क्या दिया है, शंकु का आयतन बराबर दिया चौबीस सौ चौंसठ, तो शंकु का आयतन one by three pi R square H यहाँ पे रख लिया, ठीक है। वन बाई थ्री पाई की जगह बाईस बटा सात रख लिया और आर के जगह पर आर स्क्वायर के जगह पर चौदह इंटू चौदह एच नहीं दिया है, एच रख लिए, ठीक है। अब बारह चौदह सौ चौबीस सौ चौंसठ, बाईस से इसको काटेंगे अगर तो बाईस से कम बाईस दो बचा, बाईस से कम बाईस चार बचा, बाईस दूना के चौवालीस, चौदह से करेंगे तो आठ बार में ये कर जाएगा, सात से ये दो बार में कर जाएगा, दो से ये कर जाएगा चार बार में, यानी एच बराबर यहाँ से क्या आ गया, एच बराबर आ गया बारह, आर बराबर कितना दिया है, अब हमको पूछा क्या है, तो इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी पाई आर एल पूछा है, ठीक है। तो पाई आर का तो मान पता है, एल का मान पता नहीं है, एच दिया है, आर भी दिया है कितना चौदह, तो एल आर और एच में संबंध होता है कि एल बराबर अंडर रूट, मतलब एल स्क्वायर बराबर होता है H square plus R square, L बराबर अगर करेंगे तो उधर रूट चढ़ जाएगा, तो under root H square plus R square, तो बारह का स्क्वायर करेंगे एक सौ चौवालीस, चौदह का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे अंडर रूट तीन सौ चालीस जोड़ देंगे तो ठीक है, चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे दोनों जोड़ देंगे तो इतना हो जाएगा। इसको करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो इसको अगर तोड़ेंगे तो आपको आ जाएगा कितना, पचासी दूना सत्तर यानी चार रूट पचासी, ठीक है, पाँच चौके बीस, चार चौके बत्तीस, दो चौंतीस, ठीक है, आपको चार रूट पचासी क्या आ गया, एल आ गया। तो यहाँ पे मान पुट कर देंगे, बाईस बटा में सात इंटू are का मान चौदह, एल का मान कितना है चार रूट पचासी। देखिए यहाँ से क्या होगा, चार रूट पचासी मान रख लिया यहाँ पे, सात से दो बार में ये कट जाएगा, ठीक है। सॉरी देखिए यहाँ पे चार रूट नहीं होगा, पचासी इंटू चार अगर अंदर करेंगे तो पचासी इंटू चार बार में मतलब तीन सौ चालीस आएगा, तो चार का वर्गमूल सिर्फ दो हो जाएगा, ठीक है, चार हट जाएगा तो यहाँ से दो बाहर आ जाएगा, ठीक है, दो होगा तो यहाँ पे भी दो होगा, ठीक है। तो बाईस दूना चौवालीस दूना का अट्ठासी रूट पचासी यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा, अट्ठासी रूट पचासी, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा आपको ऑप्शन चार। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए ऐसा गुणा भाग करने में थोड़ा सा मिस्टेक होती है, आप लोग दोबारा मिला लेना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे तो माइनर मिस्टेक था, माइनर मिस्टेक चलते पूरा गड़बड़ हो रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पचासी इंटू चार होगा, तीन सौ चालीस का वर्गमूल कितना होगा, दो रूट पचासी होगा, तो पाई एल पाई एल का मान रख दिया तो अठासी रूट पचासी आ गया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, छः हज़ार नौ सौ रुपया की राशि के एक भाग को, मतलब एक भाग यानी पहली भाग को पाँच परसेंट पर और शेष भाग को आठ परसेंट साधारण ब्याज पर उधार दिया जाता है। तीन वर्ष बाद दोनों से प्राप्त कुल ब्याज, मतलब दोनों को जोड़ करके तेरह सौ उनसठ रुपया हो जाता है। तो पाँच परसेंट और आठ परसेंट पर उधार दी गई धनराशि का अनुपात क्या था? चलिए हम इसका सोल्यूशन करते हैं। अब देखिए, साधारण ब्याज तो बढ़ता है तो प्रत्येक साल बराबर ही बढ़ता है, यानी आज बढ़ेगा दस रुपया तो फिर अगले माह दस दस रुपये बढ़ेगा, फिर अगले महीने दस रुपये बढ़ेगा। तो तीन वर्ष में अगर तेरह सौ उनसठ रुपया इस राशि बढ़ा है तो इसको तीन से अगर कर देंगे तो एक बरस का आ जाएगा, ठीक है। तो करेंगे तो यहाँ पे कितना बार में कट जाएगा, चार तिहाई, मतलब ये आपको कट जाएगा चार सौ तिरपन बार में, ठीक है। यानी एक वर्ष का कितना आ जाएगा, एक वर्ष का चार सौ तिरपन रुपया, ये क्या हो जाएगा ब्याज। तो ये चार सौ तिरपन रुपया जो है एक साल का मतलब मान लेते हैं, ठीक है, एक साल का निकाल लेते हैं। तो उनहत्तर सौ रुपया का कितना परसेंट हो जाएगा, तो चार सौ तिरपन यहाँ पे लिखेंगे, देखिए चार सौ तिरपन बटा में उनहत्तर सौ बट इंटू कितना हो जाएगा सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तो कितना आ गया चार सौ तिरपन बटा में उनहत्तर, चार सौ तिरपन बटा में उनहत्तर परसेंट कितना किसका हो जाएगा, उनहत्तर सौ का परसेंटेज में। पहला राशि को कितना परसेंट पर दिया गया है, पाँच परसेंट पे, दूसरा को आठ परसेंट पे, ठीक है। तो अब हम यहाँ क्या करेंगे, इसको मतलब अब एलिगेशन विधि बढ़ाने के लिए क्या करेंगे, उनहत्तर से सब में गुणा कर देंगे, इसमें भी उनहत्तर से कर देंगे, इसमें भी उनहत्तर से गुणा कर देंगे, इसमें भी उनहत्तर से कर देंगे, ठीक है। ये यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, ये आठ से उनहत्तर करेंगे गुणा तो आपको आ जाएगा आठ नौ बहत्तर, छः आठ अड़तालीस, अड़तालीस सात पचपन, यानी पाँच सौ बावन आ जाएगा। और उनहत्तर से पाँच में गुणा करेंगे तीन सौ पैंतालीस, और बीच में चार सौ तिरपन हो जाएगा, ठीक है। अब हम इसको मिटका देते हैं। तो में क्या किया जाता है, इससे इसका अंतर फिर इसका अंतर, तो इसका अंतर लिखेंगे यहाँ पे, इसका अंतर यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है। तो इसका अंतर निकालेंगे तो कितना आएगा कि पाँच सौ बावन में से चार सौ तिरपन जाएगा तो, तो यहाँ पे आ जाएगा अब अनुपात, ठीक है, अनुपात आ गया। तो इसमें से घटा देंगे निन्यानवे अनुपात, और इसको जब काटेंगे तो ये कट जाएगा नौ से ग्यारह बार में और ये कट जाएगा नौ से बारह बार में, तो क्या आ जाएगा ग्यारह अनुपात बारह आ गया। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, एक किसी कार्य के एक तीन बटा पाँच भाग को बारह दिनों में पूरा कर सकता है, बी उसी कार्य के एक बटा तीन भाग को पंद्रह दिनों में पूरा कर सकता है। उन्होंने बारह दिनों तक एक साथ काम किया, फिर ए ने काम छोड़ दिया, बी अकेला शेष कार्य को कितने समय में पूरा करेगा। चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। ए क्या कर रहा है, तीन बटा पाँच भाग काम को बारह दिनों में, बराबर बारह, तीन से चार, यानी ए अगर अकेला करेगा तो कितना दिन में कर देगा, तो बीस दिन में कर देगा, ठीक है। बी का देखिए, बी का सेम वैसे ही एक बटा तीन भाग कितना दिन में कर रहा है, पंद्रह दिन में, तो यानी ये बी अगर अकेला करेगा तो कितना कर देगा, पैंतालीस दिन में करेगा, ठीक है। अब यहाँ पर हमें इसको मिटा देते हैं पहले। अब क्या बोल रहा है कि सबसे पहले हम यहाँ पे एक ए बीस दिन में कर सकता है, अकेला अगर करे तो बी करेगा तो पैंतालीस दिन में। टोटल काम निकाल लेंगे, टोटल एलसीएम अगर यहाँ पे निकालेंगे तो टोटल काम हो जाएगा एक सौ अस्सी। अगर बीस दिन में एक सौ अस्सी काम करेगा तो एक दिन में कितना मतलब क्या कर सकता है, नौ काम कर सकता है। पैंतालीस दिन में ये करेगा तो ये एक दिन में कितना कर सकता है, चार काम कर सकता है, ठीक है। और प्रश्न क्या बोल रहा है, दोनों ने बारह दिनों तक एक साथ काम किया, टोटल काम था एक सौ अस्सी, बारह बारह दिन अगर काम किए तो अगर एक दिन काम करेंगे तो कितना काम करेंगे, तेरह काम, तो माइनस कर देंगे तेरह इंटू तेरह काम एक दिन में, तो बारह दिन में कितना, तेरह इंटू बारह कर देंगे बराबर, यानी काम कितना हो जाएगा, एक सौ छप्पन काम हो जाएगा। तो बचेगा कितना काम, चौबीस काम, ठीक है। एक सौ एक सौ अस्सी में से छप्पन जाएगा, एक सौ चौबीस काम बचेगा। अब इसको क्या बोल रहा है, ए काम छोड़ दिया, मतलब अब ए काम नहीं करेगा, अब कौन करेगा, बी करेगा। तो बी एक दिन में कितना काम कर सकता था, चार काम कर सकता था, तो चार से हम भाग दे देंगे, चार छक चौबीस, यहाँ पे इसका राइट आंसर आ जाएगा छः दिन, ऑप्शन तीन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न बोडमास से इसको हम सोल्यूशन करते हैं, ठीक है। इसका मान पूछ रहा है, पहले हम ऑफ वाला काम करेंगे, सब में ऑफ वाला कर देंगे पहले, ठीक है, टुकड़ा कर देंगे यहाँ पे। आप लोग कॉपी पे लिखिएगा तो शॉर्ट करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। चलिए हम यहाँ से करते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ग्यारह दूना के बाईस, सॉरी इधर शुरू से करते हैं, तीन चौके बारह बटा में आठ पचे चालीस, ठीक है। डिवाइड की जगह पर हम गुणा अगर करेंगे तो पाँच एक पाँच एक छः बटा में पाँच होगा, तो यह क्या आ जाएगा, पाँच बटा में छः हो जाएगा, प्लस तीन सत्ते इक्कीस बटा में बारह सत्ते चौरासी। अब इसको डिवाइड को हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई में, पहले डिवाइड वाला नहीं काम करना है, पहले क्या करना है, ऑफ वाला। तो एक दूना के दो और दो बटा में दो सौ हो जाएगा, तो इसको हम क्या कर देंगे, उल्टा करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा दो बटा में दो सौ, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, उल्टा अगर करेंगे तो दो सौ बटा में हो जाएगा आपको दो। आगे देखिए माइनस तीन के नौ दो ग्यारह बटा में तीन, ग्यारह बटा में तीन। अब देखिए डिवाइड दिया है ग्यारह, यहाँ पे क्या जाएगा, ग्यारह दूना के बाईस तीस नब्बे, यानी यहाँ पे हो जाएगा नब्बे बटा में आपको हो जाएगा कितना, ग्यारह दूना के बाईस। चलिए इसका आप सोल्यूशन करते हैं, ठीक है। यहाँ से देखेंगे तो देखिए छः से ये कट जाएगा दो बार में, पाँच से ये कट जाएगा आठ बार में, दो से ये कट जाएगा चार बार में। अब यहाँ पे देखिए इक्कीस से चार बार में ये कैंसिल हो जाएगा, चार से ये कट जाएगा पचास बार में, पचास कट जाएगा दो से पच्चीस बार में, ऊपर आएगा पच्चीस, तीन से ये कट जाएगा तीस बार में, ग्यारह से ये कट जाएगा दो बार में, दो से ये कट जाएगा पंद्रह बार में। अब देखिए क्या क्या बचा है, तो ऊपर में बचा है कितना, इधर बचा है एक बटा चार, एक बाई चार लिख लेंगे, प्लस यहाँ पे क्या बचा है, तो बचा है यहाँ पे पच्चीस सिर्फ बचा है, ठीक है, पच्चीस यहाँ पे लिख लेंगे, प्लस सॉरी प्लस नहीं माइनस होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ माइनस लगा हुआ है, ठीक है, माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे पंद्रह हो जाएगा। अब देखिए इसका सोल्यूशन करते हैं, जब सोल्यूशन करेंगे तो देखिए पच्चीस चौके सौ हो जाएगा, सौ में से पंद्रह जाएगा कितना बचेगा, सौ आए एक सौ एक हो जाएगा, एक सौ एक में से पंद्रह जाएगा, ऐसे कर लीजिए। देखिए पच्चीस में से पंद्रह जाएगा कितना बचेगा, दस बचेगा, तो एक बटा चार प्लस दस हो जाएगा, एक बटा में चार प्लस दस हो जाएगा, तो दस चौके चालीस एक इकतालीस बटा में चार हो जाएगा। इसका पूर्णांक में दिया है तो कैसे दिया है, यहाँ पे देखेंगे अगर तो दस पूर्णांक इसको तोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दस पूर्णांक एक बटा चार हो जाएगा, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, दो मिश्र धातुओं ए और बी में तांबा और जस्ता का अनुपात क्रमशः सात अनुपात दो है और पाँच अनुपात तीन है, ठीक है, मतलब दो अनुपात दिया गया है। इसको बोल रहा है कि तीन अनुपात एक के अनुपात में तांबा और जस्ता युक्त चौवालीस किलोग्राम मिश्र धातु प्राप्त करने के लिए कितने किलोग्राम ए और बी को पिघलाया जाना चाहिए। यहाँ अनुपात कितना दिया है, सात दो दिया है, पाँच तीन दिया है, पाँच तीन और तीन एक दिया है। अगर इसको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, सात दो नौ हो जाएगा, पाँच तीन आठ अनुपात हो जाएगा, तीन एक चार अनुपात। अब देखिए इसको हम ऑप्शन से बना देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अगर ऑप्शन से देखेंगे तो ऑप्शन में आपको ऐसी संख्या ढूंढना है जो कि मतलब देखिए पहले चौवालीस किलोग्राम ज्ञात करना है, तो अगर जोड़ेंगे तो जोड़ने वाला बुद्धि यहाँ फिल हो जाएगा, छत्तीस आठ चौवालीस मतलब सबका चौवालीस ही आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है कि अनुपात वाला देखिए तो नौ आठ चार, तो ये तीनों संख्या से सबको कटना चाहिए। तो यहाँ पे अगर पहले में देखेंगे तो नौ से भी कटेगा और ये चार मतलब आठ से भी कट जाएगा और चार से भी कट जाएगा, ठीक है। तो ये संख्या जो है कट जा रहा है, मतलब यहाँ पे इसका राइट आंसर एक हो जाएगा, ठीक है। आगे अगर देखेंगे तो नौ से इसमें भी नहीं कटेगा, इसमें भी नहीं कटेगा और इसमें भी नहीं कटेगा, ठीक है। तो ऐसे भी आप लोग बना सकते हैं, अगर डिटेल्स में बनाएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सबको पहले आपको जोड़ लेना है यहाँ से नौ से, मतलब सबसे संख्या कटनी चाहिए। अगला प्रश्न, रुपया एक्स की राशि को ए बी और सी के बीच इस तरह विभाजित किया जाता है कि ए और बी के हिस्सों का अनुपात तीन अनुपात चार हो, बी और सी के हिस्से का अनुपात पाँच अनुपात छः हो। यदि सी को ए से चौदह सौ चालीस रुपया अधिक मिलते हैं तो एक्स का मान क्या होगा। चलिए हम इसका सोल्यूशन करते हैं पहले। अगर आप यहाँ पे देख रहे होंगे कितने लोगों को बचा है, ए बी सी में बटा है, तीन हम लिख लिए। ए बी को कितना, तीन और चार, बी सी को कितना तो पाँच और छः। हम मैंने क्या बताया, जहाँ जगह खाली है उसके नज़दीक वाली संख्या लिख देना है, तो यहाँ जगह खाली है चार लिख दिए, यहाँ पे पाँच, ठीक है। अब क्या करना है आपको मल्टीप्लाई कर देना है, तो यहाँ कितना आ जाएगा, चार छः चौबीस आ जाएगा। सी का हिस्सा जो हो जाएगा चौबीस हिस्सा, और जो है बी का हिस्सा चार पच्चे बीस, और इसका कितना आ जाएगा तीन पच्चे पंद्रह, पंद्रह रेशियो बी बीस रेशियो आ जाएगा आपको चौबीस, ए बी सी का, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, सी को ए से चौदह सौ चालीस रुपया अधिक मिला है, सी को ए से, देखिए यहाँ पे देखते हैं, ठीक है, सी को ए से, तो सी को चौबीस मिला है और ए को पंद्रह, पंद्रह हिस्सा मिला है, इसको चौबीस हिस्सा मिला है, ठीक है। कितना ज़्यादा मिला है, आठ हिस्सा ज़्यादा मिला है, मतलब आठ अनुपात बराबर ज़्यादा मिला है। और वही क्या कर रहा है, चौदह सौ चालीस रुपया मिला है। तो अब क्या पूछ रहा है, पूछ रहा है कि एक्स का मान क्या होगा, यानी टोटल का मान। तो पंद्रह बीस और चौबीस दोनों जोड़ देना है, चौवालीस और पाँच उनसठ दस उनहत्तर हो जाएगा, सॉरी चौवालीस पंद्रह कितना हो जाएगा उनसठ, यानी आठ अनुपात बराबर दिया है, आठ बेसी है तो आठ अनुपात चौदह सौ चालीस, तो उनसठ अनुपात बराबर निकलना है, तो इतना बटा में आठ कर देंगे या इंटू उनसठ कर देंगे, ठीक है। आठ से जब इसको काटेंगे तो देखिए आठ एकम आठ, मतलब अठारह बार में ये कट जाएगा, ठीक है। अठारह बार चौवालीस से एक सौ अस्सी और उनसठ से एक सौ मतलब गुणा कर देना है। जब इसको गुणा करेंगे आप, सॉरी फ्रेंड्स फिर से यहाँ पे गलती कर रहा था। देखिए ए को मिला है पंद्रह हिस्सा, सी को मिला है चौबीस हिस्सा, यानी पंद्रह से चौबीस जाने में कितना लगेगा, नौ हिस्सा, यानी ज़्यादा मिला है, ठीक है। यहाँ पे आठ ही लिख रहा था, तो नौ हिस्सा बराबर कितना, नौ, नौ अनुपात बराबर है चौदह सौ चालीस, ठीक है, यहाँ पे हो गया। अब कितना निकलना है, तो टोटल हिस्सा मैंने एक्स पूछ रहा है, तो एक्स टोटल हिस्सा है, तो टोटल निकाल देना है, तो इसके बाटा में नौ कर देंगे और उनसठ हो जाएगा, ठीक है। आपको देखिए मानेंगे तो नौ से करेंगे तो ये एक सौ साठ बार में कर जाएगा, तो एक सौ साठ में जब इससे गुणा करेंगे तो आपका आ जाएगा चौरानवे सौ चालीस, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, पंद्रह संख्याओं का औसत छप्पन है, पहली आठ संख्याओं का औसत चौवन दशमलव चार है और अंतिम आठ संख्याओं का औसत जो है छप्पन दशमलव छः है। यदि आठवीं संख्या को हटा दिया जाए तो शेष संख्याओं का औसत क्या है, एक दशमलव स्थान तक इसको ज्ञात करना है। चलिए इसका हम सोल्यूशन करते हैं। सबसे पहले पंद्रह संख्याओं का औसत दिया है तो इसका पंद्रह संख्याओं की संख्या निकाल लेंगे तो पंद्रह इंटू छप्पन कर देंगे, ठीक है। अब आ, आगे देखिए, आगे क्या होगा, चौवन दशमलव चार मतलब पहली आठ संख्याओं का है, या तो आप आठ कॉमन लेके चौवन प्लस चौवन दशमलव चार प्लस छप्पन दशमलव छः कर सकते हैं। आप चाहें तो देखिए चौवन दशमलव चार इंटू आठ प्लस आठ इंटू छप्पन दशमलव छः लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे आठ को कॉमन लेता हूँ क्योंकि दोनों में आठ आठ है, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, चौवन दशमलव चार प्लस छप्पन दशमलव छः। अब देखिए यहाँ पे जब करेंगे तो देखिए आठ सौ चालीस हो जाएगा, ये गुणा करेंगे तो इधर करेंगे तो ये एक सौ ग्यारह आ जाएगा, जोड़ेंगे तो, ठीक है। चौवन छप्पन हो जाएगा कितना, एक सौ दस और पॉइंट छः पॉइंट चार, तो एक सौ ग्यारह हो जाएगा। एक सौ ग्यारह में जब आठ सौ गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ सौ अट्ठासी, ठीक है। और ये कितना संख्याओं का है, सोलह संख्याओं का है योग, और ये पंद्रह संख्याओं का आठ सौ चालीस। हमको क्या करना है, पंद्रह का दिया गया है तो इसमें से हम इसको क्या करेंगे, पंद्रह पंद्रह करने के लिए क्या करेंगे, तो इसको घटा लेंगे तो एक का निकल जाएगा यहाँ से, मतलब आठ सौ चालीस घटा देंगे तो कितना निकलेगा, अड़तालीस बचेगा। अब इस अड़तालीस को क्योंकि कह रहा है ये आठवीं संख्या हो गया, ठीक है, जो एक्स्ट्रा संख्या था जो कि दोनों में आ रहा था, तो अब अड़तालीस को हम यहाँ से घटा लेंगे, ठीक है। जब इसको घटाएंगे तो क्या बचेगा, दो और तेरह। फिर आप क्या करेंगे, तो यहाँ पे देखिए पंद्रह मतलब एक संख्या लिखा जाएगा, इसमें बोल रहा है कि चौदह संख्या का औसत घटाना, मतलब एक सौ आठवीं संख्या घटा दिया जाता है, तो अड़तालीस को इसमें से हम घटा देंगे, आठ सौ चालीस में से कितने बचेगा, सात सौ बानवे। अपन शेष संख्याओं का पूछ रहा है तो शेष संख्या कितनी बचेगी, चौदह संख्या बचेगी, चौदह से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा छप्पन दशमलव छः आ जाएगा। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। अगला प्रश्न है, सात सौ रुपया में सोलह नोटबुक के भाव से नोटबुक खरीदी जाती है और पाँच सौ में ग्यारह नोटबुक के भाव से बेची जाती है, तो साढ़े चार सौ का लाभ प्राप्त करने के लिए नो, कितनी नोटबुक बेची जानी चाहिए। तो यहाँ पे क्या बोला है, सात सौ में सोलह, तो सात सौ बटा में सोलह कर देंगे, एक का निकल गया। बेचा कितना जा रहा है, पाँच सौ में ग्यारह, तो पाँच सौ माइनस बटा में ग्यारह माइनस कर देंगे। अब देखिए जब ये क्या हो गया, ये हो गया आपको क्रय मूल्य, यानी ये हो गया सी पी और ये हो गया एस पी यानी विक्रय मूल्य। अब निकालेंगे तो यहाँ पे एल सी एम निकालेंगे तो सोलह इंटू ग्यारह यहाँ पे हो जाएगा, और यहाँ पे ग्यारह सत्ते सतहत्तर सौ माइनस, देखिए सतहत्तर सौ माइनस सोलह पच्चीस अस्सी, इतना क्या हो जाएगा, आठ हज़ार हो जाएगा, यानी अंतर कितना आया, तीन सौ का।
तीन सौ का बटा में, तो यहाँ पे जब काटेंगे तो चार से चार बार में कट जाएगा, चार से ये कट जाएगा पचहत्तर बार में, यानी पचहत्तर बटा में हो गया ये चौवालीस, ठीक है। तो ये क्या आ गया हमको, पचहत्तर बटा में चौवालीस क्या आ गया, क्रय मूल्य में अभिक्रय मूल्य का अंतर, यानी क्या आ गया ये, तो लाभ आ गया, ठीक है। तो इसमें कितना पचहत्तर बटा में चौवालीस। अब कह रहा है कि कितना बेचेगा, ठीक है, कितना नोटबुक इसमें बेचेगा, मतलब इतना इतना कर दे कि साढ़े चार सौ रुपया लाभ हो जाए, तो साढ़े चार सौ रुपया यहाँ पर हम लिख देंगे, ठीक है। आप कटाइए तो ये पचहत्तर से ये कट जाएगा, पाँच छः का तीस और सात छः का बयालीस, तीन पैंतालीस, यानी पचहत्तर से छः बार में कट जाएगा और सी बारह कितना आ जाएगा दो सौ चौंसठ, यानी दो सौ चौंसठ नोटबुक को इसको बेचना पड़ेगा, तब जाकर साढ़े चार सौ रुपया लाभ होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर देख सकते हैं। अगला प्रश्न, एक व्यक्ति ने एक सौ दस रुपया प्रति मीटर के भाव से अस्सी मीटर कपड़ा खरीदा और इसके पचहत्तर परसेंट हिस्से को छः परसेंट के लाभ पर बेच दिया। यदि उसे उसकी लागत पर दस परसेंट लाभ हुआ तो बचे हुए कपड़ों को उसने कितने प्रतिशत पर बेचा? तो टोटल मतलब कितना बोल रहा है, दस परसेंट लाभ। टोटल खरीदा कितना मैं ये पहले देखिए, तो एक सौ दस रुपया प्रति मीटर के भाव से अस्सी मीटर खरीदा है तो कितना हो जाएगा, ग्यारह आठ अट्ठासी, अट्ठासी सौ, मतलब अट्ठासी, मतलब अट्ठासी हो गया, अगर आठ आठ जीरो अट्ठासी सौ रुपया में खरीदा है। अब क्या बोल रहा है, एक दस परसेंट का लाभ, यानी एक सौ अट्ठासी सौ का एक सौ दस परसेंट टोटल बेचने पर, ठीक है। अब बराबर देखिए, अब क्या बोल रहा है कि इसमें से पचहत्तर परसेंट हिस्से को, देखिए आगे क्या बोल रहा है, तो अस्सी परसेंट का जो है, मतलब सॉरी ये अट्ठासी सौ रुपये में खरीदा, दस परसेंट का लाभ हुआ तो ये कर लिए अट्ठासी सौ का एक सौ दस बटा में सौ परसेंट, मतलब एक सौ दस परसेंट बराबर क्या होगा, तो बोल रहा है आगे कि इसके पचहत्तर परसेंट हिस्से को, तो अस्सी का पचहत्तर परसेंट हिस्सा, तो पच्चीस तिया पच्चीस चौके, यानी चार ले बीस, यानी साठ, ठीक है, साठ गो को, साठ मीटर को, तो साठ मीटर को क्या कर रहा है, छः परसेंट के लाभ पर, यानी साठ गो को जो साठ मीटर जो खरीदा होगा कितना खरीदा होगा, एक सौ दस से गुणा कर देंगे, एक एक सौ दस मीटर खरीदा है तो साठ मीटर कितना का, तो ग्यारह छः का छाछठ, यानी छाछठ सौ का मतलब ये खरीदा है। बेचा किसका कितना पे है, तो छः परसेंट के लाभ पर, तो एक सौ छः परसेंट यहाँ पे निकाल देंगे बटा में सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। अगर इसको गुणा करेंगे छाछठ से एक सौ छः में तो आपको आ जाएगा उनहत्तर सौ छियानवे, ठीक है। तो ये तो उनहत्तर सौ छियानवे रुपया हो गया। अब आगे क्या बोल रहा है, तो यदि उसके मतलब अवशेष को, ठीक है, बोल रहा है कि यदि उसके लागत पर दस परसेंट का लाभ हुआ तो बचे हुए कपड़े को उसने कितने प्रतिशत पर बेचा, तो साठ यहाँ पे तो बेच दिया, साठ को बेच दिया उनहत्तर सौ छियानवे रुपया में। अब प्लस, अब बोला कि बचे हुए कपड़ा तो बीस मीटर है, तो बीस मीटर के ग्यारह सौ बेचना चाहिए, तो कितना बेचेगा, बाईस सौ को बेचेगा, तो बाईस सौ इंटू सौ प्लस एक्स, प्लस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि सौ पर मतलब लाभ ही हो रहा है, ठीक है, तो बटा में सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, यहाँ पे भी दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। अब देखिए अब इसको पहले हम मिटा लेते हैं, तो यहाँ पे गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, अट्ठासी एकम अट्ठासी के आठ, अट्ठासी एकम अट्ठासी आठ छियानवे, यानी नौ सौ अड़सठ इधर होगा बराबर, सॉरी छियानवे अस्सी हो जाएगा, एक जीरो भी है यहाँ पे, ठीक है, छियानवे अस्सी, नौ हज़ार छः सौ अस्सी हो जाएगा। अब देखिए उनहत्तर सौ छियानवे, अब बाईस से सौ में गुणा करेंगे तो बाईस सौ प्लस एक्स, मतलब इधर गुणा कर देंगे तो बाईस सौ प्लस बाईस एक्स, बाईस एक्स, ठीक है। अगर बाईस सौ इसमें अगर ऐड कर देंगे बाईस सौ, ठीक है, उनहत्तर, तब क्या हो जाएगा, इधर होगा छियानवे अस्सी, अब उधर से इधर लाएंगे जब, अब देखिए जब इसको आप जोड़ेंगे तो कितना होगा छः और नौ मांग चलो दो ग्यारह, एक, यहाँ कितना हो जाएगा आपको, यहाँ पे आ जाएगा आपको जोड़ेंगे तो इक्यानवे छियानवे प्लस आ जाएगा बाईस एक्स, ठीक है। तो माइनस हम कर देंगे इधर, अब इधर से लाएंगे इधर तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा इक्यानवे छियानवे, अब बराबर क्या हो जाएगा बाईस एक्स, ठीक है। अब देखिए जब इसमें से घटाएंगे आप तो यहाँ पे हो जाएगा चार सौ चौहत्तर, चार सौ चौहत्तर बाईस एक्स, बाईस से जब इसको काटेंगे तो बाईस दुना के चौवालीस, तीन, देखिए जब आप अब यहाँ पे घटाएंगे तो देखिए दस में से छः गया चार, और यहाँ पे क्या हो जाएगा तो सात, सत्रह में से नौ जाएगा आठ बचेगा यहाँ पे, ठीक है, वहाँ गलती हो गया था, और यहाँ पे क्या बच जाएगा चार बच जाएगा, बराबर हो जाएगा बाईस एक्स, ठीक है। बाईस से कट जाएगा, बाईस दुना चौवालीस, बाईस दुना चौवालीस, यानी एक्स बराबर क्या आ गया बाईस परसेंट, यानी शेष वस्तुओं को क्या बचना चाहिए, इसको बाईस परसेंट के लाभ पे बेचना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। तो चलिए हम यहीं पे वीडियो का ख़त्म करते हैं। आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। और एक और बात मैं बता दूं, मैं कोई मास्टर मतलब मैं कोई टीचर वगैरह नहीं हूँ, ठीक है, मैं आप लोगों में से ही एक हूँ। आप लोग मेरा कहीं कहीं गलती हो जाता है, ठीक है, मिस्टेक होता है, सबसे होता है, तो उसको थोड़ा सा इग्नोर कीजिए, फिर भी मैं बताने की कोशिश कर देता हूँ, बता ही देता हूँ, ठीक है। तो आप लोग उसको मतलब न, आप लोग खुद भी समझ सकते हैं, ठीक है, मैनेज कीजिएगा। और हाँ, अगर आप लोगों को वीडियो मदद, वीडियो से मदद मिली हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप रेगुलर हैं तो जरूर लाइक कीजिएगा। इसका पीडीएफ का कई लोग चर्चा कर रहे हैं, तो पीडीएफ भाई अभी नहीं दे सकता, पीडीएफ का कॉपीराइट मेरे पास नहीं है, ठीक है। मैंने जिसका ये पीडीएफ जो बनाया हुआ है, पीडीएफ तो मान लीजिए क्वेश्चन तो ऑफिशियल है, ठीक है, बट इसको जो सजाया हुआ है एक तरफ से किए हुए जो भी लोग किए हैं, तो उनको तो भाई उनका मेहनत लगा है, ठीक है, तो उनका मैं कॉपीराइट नहीं लिया हूँ अभी। अगर उससे आदेश ले लेता हूँ या आप वो दे देते हैं परमिशन तो मैं आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड कर दूँगा। बट वो अपना खुद पीडीएफ लेते हैं, जब जो पीडीएफ अगर वो बेचते हैं, ठीक है, मतलब उसको मतलब कुछ पैसे चार्ज करते हैं उसके लिए। तो मैं कोशिश करूँगा आप लोगों को जब एग्जाम मतलब इसका फॉर्म भराएगा SSC GD 2021 का, उस समय आप लोगों को मैं आप लोगों को बहुत ही कम दाम में मैं कोशिश करूँगा कि कम दाम में दिलवा दूँ, ठीक है, दस के अंदर दिलवाने की कोशिश करूँगा, ठीक है, दस रुपया के अंदर। या हो सकता है पीडीएफ का कॉपीराइट ही मिल जाए तो आप लोगों को फ्री में पीडीएफ, पीडीएफ जो है प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो चलिए आशा करता हूँ वीडियो से मदद मिली होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो मन कीजिए, मन करेगा तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अभी नहीं कीजिएगा तो 2021 में कीजिएगा, बट कीजिएगा ही, ठीक है, ये तो मैं जानता ही हूँ। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत। मन करे तो शेयर जरूर कीजिएगा।